आज की वीडियो में हम जानेंगे सोम प्रदोष व्रत की कथा, पूजा विधि एवं महत्व। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार वैशाख महीने का बहुत अधिक धार्मिक महत्व माना जाता है। इस माह में पहला प्रदोष व्रत 17 अप्रैल 2023 दिन सोमवार को पड़ रहा है, अतः इसे सोम प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाता है। प्रदोष व्रत प्रति माह कृष्ण और शुक्ल पक्षों की त्रयोदशी तिथि के दिन रखा जाता है। इस दिन सच्चे मन से प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा करने से समस्त कष्टों से मुक्ति तथा मोक्ष की प्राप्ति होती है। मान्यता के अनुसार एक प्रदोष व्रत करने का फल दो गायों का दान करने के बराबर मिलता है। प्रदोष में बिना कुछ खाए ही व्रत रखने का विधान है। ऐसा करना संभव ना हो तो एक बार फल खाकर उपवास कर सकते हैं। पूजा विधि। सोम प्रदोष व्रत करने से घर में सुख समृद्धि आकर चंद्र ग्रह के दोष दूर होते हैं। जिन जातकों के कुंडली में चंद्रमा कमजोर हो उन्हें सोम प्रदोष व्रत अवश्य ही करना चाहिए। सोम प्रदोष व्रत के दिन भक्तों को सुबह स्नानादि से निर्वृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके भगवान शिव जी की पूजा करनी चाहिए। पूजन के समय भगवान शिव, माता पार्वती और नंदी को पंचामृत व गंगा जल से स्नान कराकर बिल्व पत्र, गंध, चावल, फूल, धूप, दीप, नैवेद्य, फल, पान, सुपारी, लौंग और इलायची चढ़ाए। त्रयोदशी के दिन साय यानी प्रदोष काल के समय फिर से स्नान करके सूर्यास्त से तीन घड़ी पूर्व इसी तरह से शिव जी की पूजा करें। भगवान शिव जी को घी और शक्कर मिले मिष्ठान अथवा मिठाई का भोग लगाएं। अब आठ दीपक आठ दिशाओं में जलाएं। इसके बाद शिव जी की आरती करें। रात्रि जागरण करके शिव मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करें। यह व्रत सर्व सुखों को देने वाला माना गया है। इस व्रत को करने वाले की हर इच्छा पूर्ण होती है। सोम प्रदोष व्रत का महत्व। सोम प्रदोष के दिन भोलेनाथ के अभिषेक, रुद्राभिषेक और श्रृंगार का विशेष महत्व है। इस दिन सच्चे मन से भोलेनाथ की पूजा करने से मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। लड़का या लड़की की शादी विवाह की अड़चनें दूर होती है। संतान की इच्छा रखने वाले लोगों को इस दिन पंचगव्य से महादेव का अभिषेक करना चाहिए। वहीं ऐसे जातक जिन्हें लक्ष्मी प्राप्ति और करियर में सफलता की कामना हो, उन्हें दूध से अभिषेक करने के बाद शिवलिंग पर फूलों की माला अर्पित करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से भोलेनाथ अत्यंत प्रसन्न होते हैं। सोम प्रदोष व्रत का सभी प्रदोष व्रत में अधिक महत्व बताया गया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार प्रत्येक माह की त्रयोदशी तिथि में सायंकाल को प्रदोष काल में प्रदोष व्रत का पूजन किया जाता है। मान्यता है कि प्रदोष के समय महादेव कैलाश पर्वत के रजत भवन में इस समय नृत्य करते हैं और देवता उनके गुणों का स्तवन करते हैं। ऐसे में जो भी जातक या व्रत करते हैं, भोलेनाथ की कृपा से उनकी सभी मनोवांछित कामनाओं की पूर्ति होती है। मान्यता है कि सोमवार के दिन प्रदोष व्रत को करके जो भक्त प्रदोष काल के समय भगवान शिव की पूजा करते हैं, उनके सभी पाप शिव जी नष्ट कर देते हैं और शिव भक्ति को प्राप्त भक्त उत्तम स्थान और सुख प्राप्त करता है, जैसा कि सोम प्रदोष व्रत की कथा में बताया गया है। आइए सुनते हैं सोम प्रदोष व्रत की कथा। एक नगर में एक ब्राह्मणी रहती थी। उसके पति का स्वर्गवास हो गया था। उसका अब कोई आश्रयदाता नहीं था, इसलिए प्रातः होते ही वह अपने पुत्र के साथ भीख मांगने निकल पड़ती थी। भीख मांगने से ही वह स्वयं व पुत्र का पेट पालती थी। एक दिन ब्राह्मणी घर लौट रही थी तो उसे एक लड़का घायल अवस्था में कराता हुआ मिला। ब्राह्मणी दयावश उसे अपने घर ले आई। वह लड़का विदर्भ का राजकुमार था। शत्रु सैनिकों ने उसके राज्य पर आक्रमण कर उसके पिता को बंदी बना लिया था और राज्य पर नियंत्रण कर लिया था, इसलिए वह मारा मारा फिर रहा था। राजकुमार ब्राह्मण पुत्र के साथ ब्राह्मणी के घर रहने लगा। एक दिन अंशुमति नामक एक गंधर्व कन्या ने राजकुमार को देखा तो वह उस पर मोहित हो गई। अगले दिन अंशुमति अपने माता पिता को राजकुमार से मिलने लाई। उन्हें भी राजकुमार भाग गया। कुछ दिनों बाद अंशुमति के माता पिता को शंकर भगवान ने स्वप्न में आदेश दिया कि राजकुमार और अंशुमति का विवाह कर दिया जाए। उन्होंने वैसा ही किया। ब्राह्मणी प्रदोष व्रत करती थी। उसके व्रत के प्रभाव और गंधर्व राज की सेना की सहायता से राजकुमार ने विदर्भ से शत्रुओं को खदेड़ दिया और पिता के राज्य को पुनः प्राप्त कर आनंद पूर्वक रहने लगा। राजकुमार ने ब्राह्मण पुत्र को अपना प्रधानमंत्री बनाया। ब्राह्मणी के प्रदोष व्रत के महत्व से जिस तरह राजकुमार और ब्राह्मण पुत्र के जीवन खुशहाल हो गया, वैसे ही सभी पर शिव जी की कृपा प्राप्त होती है। अतः सोम प्रदोष व्रत के दिन यह कथा अवश्य पढ़नी अथवा सुननी चाहिए। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय लिखना बिल्कुल भी मत भूलना। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ बताना। और मेरे चैनल पे आपको व्रत त्योहारों की जानकारियाँ एवं कथा कहानियाँ मिलती रहेंगी। अंत तक वीडियो में बने रहने के लिए आपका दिल से बहुत बहुत शुक्रिया।